एक भिन्न का एक अन्य भिन्न से भाग। दोस्तों, क्या तुम अब आधा भाग दो बटा तीन को हल कर सकते हो? दो बटा तीन का व्युत्क्रम तीन बटा दो होता है। इस प्रकार आधा भाग दो बटा तीन, आधा गुणा तीन बटा दो के बराबर होता है। ये तीन बटा चार के बराबर है। याद रखें कि भाग के चिन्ह को गुणन के चिन्ह में परिवर्तित करने पर चिन्ह के दाईं तरफ़ की संख्या को उसके व्युत्क्रम में बदला जाता है। यहाँ बाईं तरफ़ की संख्या अपरिवर्तित रहती है।